नमस्कार, Welcome to your channel Stock Market Wizards, Tata Power ने आज क्वाटरफोर का रेजल डिक्लार किया है और बोर्ड ने 2 रूपीज का यहां पर डिविन डिक्लार किया है, अगर आप रेजल डेखेंगे, एक्सपेर्टिव मार्जिन बाके परामेटर ठिक ठाक है, जैसे कि नेट प्रोफिट देखेंगे Year to Year basis के पर 32.7% का जौम देखने हो मिला है, और रेजिन यहां पर 27.2% का जौम देखने हो मिला है, प्रिवियोस यहर में था 12,453 कोड़ का, और इस क्वाटर में आया है 15,846 कोड़ का, इबीटे देखेंगे तो 15% का जौम देखने हो मिला है, लेकिन मार्जिन जो था, प् आई जिस टाइप का ओल लेडी आउट पर्फरम कर चुका है, तो एक बार यहां पर पूल बैक आ सकते हैं, क्योंकि रेजोल उतना भी स्ट्रॉंग आउट पर्फरम नहीं किया है, तो यहां पर पूल बैक आएगा, तो पूल बैक में आपको आकुमलेशन करना है, बड़ा अइपने जो ब्रेक आउट करने के बाद देखें, श्टॉक का प्राइस आप के बाद पर फिर से अप्रेंड इह स्टाबिस क्या है, अड झिस टाप का कर रहा है, प्राइस एक बार pullback कर सकता है अगर pullback करेगा तो weekly juice का positional support बन रहा है वो बन रहा है nearly 315 के असपास अगर इस level को test करेगा तो probability high कि यहां से bounce आ सकता है यह तो हो गया positional view अगर डेली time frame में देखेंगे intraday support resistance कहां बन रहा है intraday support calculate बन रहा है nearly 420 यहां पर intraday का support मिलेगा and resistance बनेगा life high जो की बन रहा है nearly 464 464 and 420 intraday में अगर निच्छा आएगा तो 420 के आजपास आने के बाद support मिलेगा bounce करेगा और 464 से resistance मिलके निच्छा आएगा तो in between according to this level आपका strategy का play कर सकते हैं मैं आशा करता हूँ आप डेटेशानल से समस्पार होंगी वीडियो आचा लगा वीडियो लाइक किजेगा चानल को सब्सक्राइब किजेगा नमस्क्राइब